अगर प्रेरणा को कोई साकार रूप दिया जा सकता तो इसका एक जीता जाता उदाहरण शायद मनोहर पर्रिकर जी होते। 2018 की शुरुआत में ही उन्हें शायद पता चल गया था कि अब इस धरती पर उनके लिए ज़्यादा वक्त शेष नहीं है। देश विदेश में इलाज करवाया, उन्हें पैंक्रियाटिक कैंसर था, एक ला इलाज बीमारी जैसा, लेकिन उन्होंने अपने कर्म को नहीं छोड़ा। 30 जनवरी 2019 को उन्होंने गोवा का जब बजट पेश किया था तो उनकी नाक में एक नली लगी हुई है और ये वो नली होती है जब व्यक्ति मुंह से कुछ खा पी नहीं सकता है और सारे जो अपने भोज्य पदार्थ होता है वो लिक्विड के रूप में ग्रहण करता है इसी नली के द्वारा। किसी ने उनसे पूछा था कि सर, इस समय तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार आपको आराम करना चाहिए। पर्रिकर जी का जवाब था कि कैंसर अपना काम कर रहा है और मैं अपना। इस जोश, इस जज्बे को सलाम, इस व्यक्तित्व को प्रणाम, सत सत नमन। फ्रेंड्स, अब बात करेंगे आज 19 मार्च है और कुछ ऐसी खबरों के बारे में जो शिक्षा और रोजगार जगत से जुड़ी हुई हैं। यहाँ पर बात करते हैं स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी के स्किल टेस्ट के बारे में, जिसमें 90 अन्य पास हुए हैं और ये जो अभ्यर्थी पास आउट हुए हैं तो उनके लिए अभिलेखों का जो सत्यापन होगा वो एसएससी के क्षेत्रीय कार्यालय में 23 और 24 मार्च को किया जाएगा। इन अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन के कार्यक्रम तथा प्रवेश पत्र एसएससी के क्षेत्रीय कार्यालय की वेबसाइट से डाउनलोड किए जा सकते हैं। आपको बता दें कि स्टेनोग्राफर ग्रेड सी में 16 और ग्रेड डी में चौहत्तर अभ्यर्थियों को सफलता मिली है। एसएससी ने स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी के स्किल टेस्ट का परिणाम 28 नवंबर और 10 दिसंबर 2018 में जारी किया था। इसमें ग्रेड सी में 601 और ग्रेड डी में दो हज़ार दो सौ सड़सठ अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए थे। कुछ अभ्यर्थियों की ओर से प्रत्यावेदन मिला था और उसी के आधार पर स्किल टेस्ट का तुलनात्मक रूप से पुनर्परीक्षण कराया गया था और उसके बाद कुछ नए अभ्यर्थी इसमें उत्तीर्ण हुए हैं। ठीक है, और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के बारे में अगर हम बात करें तो आज इलाहाबाद हाई कोर्ट में छुट्टियां चल रही हैं, आपको पता ही होगा। तो इसकी जो अगली सुनवाई होगी अब इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, मतलब अब कोर्ट खुलने के बाद ही आपको पता चल सकेगा कि इसमें जो अगली सुनवाई है कब होती है। हालांकि इसमें सारी चीज़ें बिल्कुल रेडी हैं और अकॉर्डिंग टू पीएनपी के जो सचिव हैं परिणाम भी तैयार है, लेकिन जैसे ही कोर्ट का आदेश रिलीज होता है और सरकार से सहमति मिल जाती है तो चुनाव आयोग से अनुमति लेने के बाद पूरी प्रक्रिया आगे बढ़ाई जा सकती है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात करेंगे, जो अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको लोगों को बताया था कि 290 जो पद हैं प्राचार्य के लिए जो विज्ञापन जारी किया गया है, तो उस भर्ती में कुछ बदलाव किया गया है। बदलाव में क्या है? बदलाव में यह है कि विज्ञापन संख्या उनचास, इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। तो इसमें जो प्रारूप जारी किया गया है उसमें एपीआई मतलब शैक्षिक प्रदर्शन सूचकांक में 13 अगस्त 2017 के स्थान पर 17 मई 2019 तक प्राप्त कराना अनिवार्य इंगित करना होगा। मतलब ये कि पहले एपीआई में जो इंडेक्स भरना था वो 13 अगस्त 2017 तक का भरना था, लेकिन अब उसे बढ़ाकर 17 मई 2019 तक ले कर दिया गया है। ठीक है, और ये भी आपको बता दें कि एक हेल्पलाइन नंबर भी इसमें जोड़ी गई है, चौरानवे चौवन जीरो पाँच सौ बत्तीस तिरासी, ठीक है। एपीआई प्रोफार्मा जमा करने के संबंध में बदलाव करते हुए कहा गया है कि यह प्रोफार्मा यूपीएचईएससी कार्यालय में 13 अगस्त 2017 के स्थान पर 17 मई 2019 तक प्राप्त करना अनिवार्य होगा और इसे इंगित करना होगा। तो ये जानकारी इसमें है। और इसी के साथ आपको बता दें कि विज्ञापन संख्या सैंतालीस, इसकी परीक्षा तीन चरणों में संपन्न हुई थी। तो जो तीसरे चरण की परीक्षा थी उसके बारे में आपको पता ही होगा कि पेपर आउट होने के बारे में बात की गई थी। और इसी के साथ सुभाष चंद्र बोस पूर्व जज को यह नियुक्ति, मतलब ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि वो इसकी पूरी जांच करें, लेकिन अभी तक इस पर कोई भी सही डिसीजन लिया नहीं जा सका है। और लगभग दो चरण के जो आंसर कीज हैं उनको जारी हुए लगभग दो महीने का वक्त गुजर गया है, लेकिन अभी भी ये पता नहीं है कि इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा वो कब तक जारी होगा, ठीक है। इसी के साथ फ्रेंड्स आपको ये भी बता दें कि आगामी जो असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के जो विज्ञापन जारी होने वाला है उसके लिए रिक्त पदों का ब्यौरा भी जुटाया जा रहा है। आपको बता दें कि सहायता प्राप्त डिग्री कॉलेजों में लंबे अरसे से तैनात जो एडहॉक यानी कि तदर्थ शिक्षक हैं उनका विनियमितीकरण और उच्च शिक्षा सेवा चयन आयोग के विज्ञापन संख्या 46 के तहत फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की जो 315 के आसपास असिस्टेंट प्रोफेसर हैं उनकी नियुक्ति की जा चुकी है। इसलिए रिक्त पदों का जो आंकड़ा है वो बदल चुका है। माना यह जा रहा है कि लगभग 1000 पदों के सापेक्ष नया विज्ञापन जो होगा वो जारी होगा। हाँ, अगर जानना चाहते हैं आप कि इसमें आवेदन करने की अर्हता क्या होगी तो नियमानुसार अगर आपने पीएचडी किया हुआ है तो, या फिर अगर आप नेट परीक्षा क्वालिफाई हैं तो आप इस विज्ञप्ति में आवेदन कर सकेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये भी बता दें कि ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट जिनके पास होगा उनको इसमें नियमानुसार छूट भी दी जाएगी। हालांकि अगर आप देख रहे होंगे तो आरआरबी ग्रुप डी के लिए और यूजीसी नेट के लिए और अन्य भर्तियों में ईडब्ल्यूएस को 10% आरक्षण का प्रावधान कर दिया गया है। लेकिन अगर आप जो प्रोफार्मा दिया जाता है उस प्रोफार्मा को लेकर अकॉर्डिंग टू विज्ञापन जब आप पहुंचते हैं तहसीलदार ऑफिस डीएम कार्यालय में, तो वहां पर यह कहा जाता है कि उनके पास कोई लिखित आदेश या फिर कोई ऐसा अध्याचन उन्हें नहीं मिला है। तो फ्रेंड्स इसके बारे में आप बोर्ड को ज़रूर लिखिए उन्हें, और संबंधित जो आपके अधिकारी हैं अगर वो ट्विटर इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर ट्वीट करें। और साथ ही साथ आप इन सब बातों से उत्तर प्रदेश शासन को भी ट्वीट करके अपनी बात को आप रख सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि ट्विटर एक सशक्त माध्यम है क्योंकि यह बिल्कुल ओपन है और आप जिस भी अभ्यर्थी सॉरी जिस भी अधिकारी तक, जिस भी राजनेता तक आप अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं वो बात उन तक पहुंच जाती है। साथ ही साथ ये पब्लिक होता है, यानी कि लगभग सभी लोग इसको देखते रहते हैं, तो इसका जवाब देना भी संबंधित अधिकारी के लिए जरूरी हो जाता है। तो ये बात आप ट्विटर के माध्यम से संबंधित लोगों तक पहुंचा सकते हैं।
अब इलाहाबाद विश्वविद्यालय में शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन 5 अप्रैल को जारी किया जाएगा। इसकी सूचना इलाहाबाद विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। 8 मार्च को इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने शिक्षकों के पाँच सौ अट्ठावन पदों पर भर्ती के लिए संक्षिप्त विज्ञापन जारी किया था। इसमें कहा गया था कि विस्तृत विज्ञापन 18 मार्च को जारी होगा। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जारी सूचना में कहा गया कि अपरिहार्य कारणों और होली को देखते हुए विस्तृत विज्ञापन अब 5 अप्रैल को जारी किया जाएगा। और फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की शिक्षक भर्ती परीक्षा में बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जो फेल थे, उन्हें पास कर दिया गया। हद तो तब हो गई थी जब दो ऐसे अभ्यर्थियों को भी पास कर दिया गया जिन्होंने परीक्षा दी ही नहीं थी। हालांकि इस पर लंबी जांच प्रक्रिया चली और उसके बाद तत्कालीन जो सचिव थी सुत्ता सिंह, उनको निलंबित कर दिया गया था, लेकिन समय पर उनको चार्जशीट नहीं दी गई। मतलब एक था कि चार्जशीट को दे देना चाहिए था, लेकिन चार्जशीट जो थे संबंधित अधिकारी, उन्होंने उनको नहीं दिया और खामोश बैठे रहे। अब 3 महीने में चार्जशीट नहीं मिली उन्हें, तो 5 दिन पहले 12 मार्च को उन्हें चार्जशीट दी जाती है। इसी को आधार बनाकर सुत्ता सिंह हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में मुकदमा कर देती हैं और 14 मार्च को जो उनका निलंबन है वो स्थगित हो जाता है। और इसी के साथ सुत्ता सिंह कार्यालय पहुंचती हैं और कार्यालय में वर्तमान जो सचिव होते हैं उन्हें वो निलंबित करती हैं, कार्यमुक्त करती हैं। स्वयं बिना शासन को सूचना दिए सचिव के पद पर खुद को नियुक्त कर लेती हैं। और जब इसके बारे में जानकारी होती है संबंधित अधिकारियों को, साथ ही साथ अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार को, तो वो गहरी नाराजगी व्यक्त करते हैं और उन्होंने कहा है कि इस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि पीएनपी के सचिव को इस पर रिपोर्ट दे दी गई है, हम इस पर कार्रवाई करेंगे। नियमानुसार सुत्ता सिंह को निलंबन पर हाई कोर्ट के स्थगन आदेश की जो प्रमाणित कॉपी है वो शासन को उपलब्ध करानी चाहिए थी। एनीवे, ये सारी चीज़ें अपनी जगह हैं, लेकिन नियमों के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है वो निश्चित रूप से नोटिसेबल है और एक सख्त कार्रवाई की मांग करता है। सबसे पहले तो ये होता है कि भारी अनियमितता सुत्ता सिंह के कार्यकाल में पाई जाती है और उसके बाद ये ऐसी दबंगई तो निश्चित रूप से शासन को कड़ा इस पर कदम उठाना चाहिए। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आप न्यूज़पेपर में जाकर पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की खबरें। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। और सोशल मीडिया पर एज ऑलवेज अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो Study with Gyan Prakash लिखकर फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिए गए हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching and God bless you all. Have a nice day. Video को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।